नमस्कार भाइयों एवं बहनों, मैं आचार्य चंद्र प्रकाश त्रिपाठी आध्यात्मिक और ज्योतिष ज्ञान के इस YouTube channel Astro CP Tripathi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। प्रिय मित्रों, भूल कर भी इस दिशाओं में न बनवाएं रसोई घर, क्योंकि मिलता है इससे अशुभ परिणाम। वीडियो में हम आगे बढ़ें इससे पहले आप अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल दबा लीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे आ जाए और आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख सकें। प्रिय मित्रों, वास्तु विज्ञान में दिशाओं को विशेष महत्व दिया गया है। वहीं रसोई घर को सबसे महत्वपूर्ण स्थानों में से एक मानी जाती है। यहाँ पर बने भोजन का सीधा प्रभाव घर में रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य पर होता है। मित्रों, वास्तु में रसोई की स्थिति और आंतरिक व्यवस्था के संबंध में निश्चित नियम मिलते हैं। इन नियमों का अनुपालन करने पर न केवल आपका स्वास्थ्य उत्तम रहता है, बल्कि जिस दिशा में रसोई बनी है उस दिशा में ऊर्जा के संतुलन से आपको कई और फायदे मिलते हैं। ठीक इसी तरह वास्तु में तीन ऐसी दिशाओं के बारे में बताया गया है जहां पर रसोई का निर्माण नकारात्मक परिणाम देता है। तो आज हम आपको इन्हीं दिशाओं के बारे में बताने जा रहे हैं, तो आइए जानते हैं। मित्रों, ईशान का संबंध मनुष्य के मस्तिष्क और उसके सोच विचार करने की क्षमता से होता है। इसके साथ ही वास्तु के मुताबिक ईशान उन कुछ दिशाओं में से भी एक है जहां पर रसोई की उपस्थिति घर के सदस्यों के लिए प्रतिकूल सिद्ध होती है। मित्रों, ऐसे में इसका सीधा प्रभाव मनुष्य के मस्तिष्क पर पड़ता है। व्यक्ति का हमेशा असमंजस की स्थिति में होना, किसी बात या परिस्थिति को लेकर स्पष्ट नजरिए का अभाव होना इत्यादि कुछ उदाहरण है जो कि ईशान में रसोई के होने के कारण देखने को मिलता है। इस दिशा में रसोई बनवाने से सदैव बचना चाहिए।
मित्रों, नैऋत्य दिशा अगर संतुलित हो तो यह किसी भी व्यक्ति के कार्य कौशल को बेहतर कर सकती है, रिश्तों को अच्छा बनाए रखने का काम भी करती है। मगर नैऋत्य में रसोई घर का होना इस दिशा की शक्ति के असंतुलन का कारण बनता है। और ध्यान देने वाली बात यह है कि इसके असंतुलित होने पर उस घर में रहने वाले सदस्य की अपनी क्षमताओं का अच्छी तरह से इस्तेमाल नहीं हो पाता है, इसलिए इस दिशा में रसोई घर का निर्माण निषेध है। मित्रों, ध्यान दें, उत्तर दिशा में भी रसोई नहीं बनाना चाहिए और पश्चिम दिशा में भी रसोई का निर्माण नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन दिशाओं में अगर रसोई का निर्माण होता है तो इससे इसका अशुभ परिणाम हमें प्राप्त होता है और मानसिक तनाव होती है और कर्जे बढ़ते हैं। तो प्रिय मित्रों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, कमेंट करके बताएं। और भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें और हम आपके उस समस्या का समाधान करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।